बेराइस से इस वक्की बहुत बड़ी खबर आ रही है इक और भेडिया पकड़ लिया गया है पांचवा ये भेडिया है आदम खोर भेडिया है पिछले दो मैने से राद राद भाग कर जाक कर यहाँ पर गाओं वाले अपनी नीन को हराम करकर आदम खोर भेडिया को ढून रहे थे 200 लोगों की टीम यहाँ पर पहुंची हुई थी वन विभा की बहुत बड़ी सफलता है और जानकारी देंगी हमारी सायोगी रेनु जोड़ गए रेनु कैसे पकड़ा गया आदम खोर भेडिया देखे मनू सबसे पहले तो यह बहुत बड़ी चुनवाती बना हुआ था क्योंकि आदम खोर भेडियों को पकड़ना एक बहुत बड़ा टास्क था बन विभाग की टीम, राज्यस्वी की टीम और साथी साथ पुलिस प्रशासन लगा हुआ था इनके साथ पूरे ग्रामें 2400 घंटे लगे हुए थे कि कैसे इस भेडियों को पकड़ा जा सके जागते रहों कि नारे लगते रहे थे बिलकुल और आप देखेंगे पूरा गाउ में इस वक्त आतंक मचा हुआ था लेकिन अभी भी दर कम नहीं हुआ है क्योंकि ये पांच बाप भेडिया पकड़ा गया है जब चौता बेडिया पकड़ा गया तो तो माना जा रहा था कि शयाद अब थोड़ा सा महल शान्त होगा लेकिन असा बिलकुल नहीं था उसके बाद कई हमले हुए भेडियों के यहां तक कि इसके बाद दो और बच्ची पर भी इसने हमला करने की कोशिश किये एक बच्ची की तो धाई साल की उसके दर्दनाक मौद भी हो गई थी और उसके बाद एक बूड़ी महिला पर भी उसने हमला किया क्या हो रहा है कैसे हो रहा है ये तो हम जानें के रिनूर से लेकिन अपने दर्शुकों को बदा दे कि पकड़ा कैसे गया ये भी आप तस्वीरों में देख लीजिए लाठी से काबू करते हुई वीडियो आप देख रहे हैं वनविभा के टीम कैसे सुकून इनके चहरे पर राहत ग्रामीडों के चहरे पर नजर आ रही है कि कोई ना कोई उनको पकड़ने के लिया आरे है इसलिए वहां से वह लोकेशन बदल देते थे भेड़ेों को पकड़ना इसलिए मुश्किल होता क्योंकि इनका दिमाग बहुत तेज होता है उनके अपहास हो जाता है कि उनकी तरफ को य आ रहा है तुरंट-अपना वह कि वन विभाग की टीम को उन्होंने नाक्षचने चबवा दिये और पकड़ने में इतने दिन लगते हैं। जो इलाके में घूम रहें क्योंकि अभी पांच भेड़ी पकड़े जा चुके हैं। को बढ़ा रहे थे कि हम आपके साथ हैं। मुख्यमंत्री ने सीधे क्या दिया था। जैसे दिखें वहाँ पर फार कर दीजे, शूट कर दीजे। राजनीती हुई, सियासत हुई, लेकिन चुनौती बना हुआ तो राकिर कारब माना जाए कि बहुत बड़ी सफलता है। बिल्कुल, अब बहराइच के हरबक्ष पुर्वा गाउं हैं, वहां से इस भेडियों को पकड़ा गया है। आज सुबह पकड़ा गया है। और यह माना जा रहा था कि पहले से ही दरसल ड्रोन से भी नज़र रखी जा रही है और आसपास के लोग छुपकर इनकी अब रैकी एक तरीके से कह सकने कर रहे थे। और इन भेडियों को पकड़ना इसलिए भी चुनाती है क्योंकि इनकी जब से सदस से गायब होना शुरू हुए थे भेडियों के उसके बाद से इन्होंने लगतार अपना शेतर बद्ला है। पहले 20 गाउ प्रभावित थे, फिर 30 गाउ हुए, फिर 35, 45 और अब 55 से 60 गाउं ऐसे हो चुके हैं। आई हुए हैं, अखिरकर आदम खोर क्यों बने ये भी आपको कहानी बताएंगे लेकिन शिकार करने का तरीका भी बदा लिया था। चुकि गाउंवालों को बताया गया कि आप लोग दर्वाजा लोग करके रहिए और हो सके तो चट पर जाएं। लोगों ने जब चट पर सोना शुरू कर दिया, तो ये जो आदम खोर भेडिये थे, ये पेड़ के सारे चट पर तब भी चले गए थे। तो इतने शातिर होते हैं, दवे पाउं शिकार करते हो और इसलिए बहुत बड़ी चुनोती थी लेकिन जाही तो पर अब माना जारे कि एक और भेडिया हो सकता है, जिसकी तलाश अब होगी रेनू। बिल्कुल बिल्कुल एक नई मनुराच हम क्या सकते हैं तीनसे चार भेडिये और हो सकते हैं यहीए बहुत बड़ी अपडेट है कि चार सर पाच भेडिये और हो सकते हैं। कि आपने काफी यहां पर रिसेर्च की है यह आदम खोर क्यों हो गए देखिए मनुराज पहले तो ऐसा हुआ था कि इनो ने आपके भूक मिटाने के लिए एक दो हमले की उसके बाद इनके एक सदस गायब हो कहा जा रहे कि वह मादा भेडिया थी और उसके गायब होने के बह एक एकसपर्ट से भी हमने बात की थी और इसको देखे समझने के लिए रिनू हमें वह पेटर्न भी समझ दा होगा सब्से पहला हमला अब आँ ता मार्च में मार्च में दो हमले हुए उसके बाद चानती रहे जुलाई जो कि देखिए अब बार जैसे हाला तो गाह गागर के लिए जब आगे बड़े आवारी वाले इलाके में पहुँचे तो जाहित आपर बहुत आसान होता है, soft target होते हैं बच्चे रिनू, बच्चे और बुज़ुर, बहुत कमजोर होते हैं, इनको ये पता होता है, वो दो किलोमेटर लेके जाता है, तो ऐसे में लेने के लिए शिकार को पहुचाने के लिए जाहित आपर बच्चे soft target हो गए, महिलाए soft target हो गई, और इसलिए आप देखी कि लगाता जो शिकार हुआ है, वो महिलाओ और बच्चों का ही हुआ है, और ज़रा समझना होगा मनुराज कि यहाँ पर भेडियों के लिए बहुत आसान क्यों होगे हमला करना, क्योंकि बारिश का मौसम है, खेत, मिट्टी, फिसलती है, और इसमें भेडियों के गदी नुमा जो पंजे होते हैं, वो बहुत आसानी से महाँ पर छोलंग लगा कर पहुच जाते हैं, लेकिन वन विभाग की टीम के लिए वहाँ पर दोड़ पाना, वहाँ पर गारी चला पाना, उनका पीछा कर पाना बहुत बड़ी मुश्किल पैदा कर रहा था, अच्छा एक चीज़ और है, अपने दर्शुकों को बदा दे कि 20 साल पहले भी यहाँ पर इस तरह की सिती देखने को मिली थी, 40 बच्चे शिकार हुए थी उस वक्त पर, वही लग रहा है कि तस्वीर एक बार फिर से हम देख पा रहे हैं, बड़ी महिलाइ इसमें शामिल है, और एक बात समझना होगा कि इन भेडियों से बचने के लिए, दरसल गाउं में कच्छी मिट्टी होते ही, कच्छी मिट्टी के घर बने होते हैं, और जादा तर जो कच्छी मकान होते वही पर ये दर्वाज़ा तोड़कर अंदर दाखिल हो जाते हैं। भेडिया एक ऐसा जानवार जिसे कभी पट्ट नहीं पहनाया जासा कर जिसे कभी कोई पाल नहीं पाया है। आपने देखा होगा सर्कस में shared को गूम इशारों पर नास्ते हुए लेकिन आपने भेडिया कभी नहीं देखा होगा और यह भेडिया आदम खोर बन गया आतंक बना हुआ है लेकिन आम माना जा रहे हैं कि बहुत बड़ी रहात बहुत बड़ी एपडेट, बहुत बड़ी खबर कि पांचवा भेडिया जो कि बता जा रहे हैं लीडर था इन सब के ग्रुप का वो पकड़ा गया है बहुत बड़ी खबर कि पांचवा रहे हैं लीडर था इन सब कर दो दो कि बता जाए है